नमस्कार प्रियजनों, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी शुभचिंतक वीना शर्मा। आप आए मेरे चैनल पर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जानते हैं prarthana A Puja channel पर आपको लगातार वो उपाय मिलते हैं जो बहुत छोटे, आसान और सस्ते और सटीक होते हैं, अचूक होते हैं। विवाह के लिए जिनके विवाह में देरी हो रही है वो उपाय आपको निरंतर लगातार मिलते रहते हैं। तो जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है, जिन बच्चों का विवाह नहीं हो रहा है, उनको इतने छोटे-छोटे उपाय बताती हूँ कि वो लोग अगर इन छोटे-छोटे उपायों को अपना लें बहुत आसान से बिना किसी खर्चे के, तो हर ग्रह को संबंधित हर उपाय अगर वो करते रहते हैं तो कहीं कोई गुंजाइश ही नहीं है कि आपका विवाह के योग ना बने, तुरंत विवाह के योग बनेंगे आपके। आज का उपाय हमारा जो है वो एक अंक को लेकर है। देखिए, अंकों का ज्योतिष में बहुत महत्व है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है जो अंक हैं। अंकों का किसी न किसी वार से जुड़ना, हर वार से जुड़ा हुआ है अंक, आपके भाग्य से जुड़ा हुआ है अंक, आपके हर तौर तरीके से, काम से, सब चीज़ों से अंक जुड़े हुए हैं। और कई बार आपको पता नहीं चलता कि कौन सा अंक आपको फ़ायदा देता है, कौन सा नहीं देता। ये अंक ज्योतिष में अगर आप जाते हैं, वहाँ पूछते हैं अपने बारे में, तो फिर आपको पता चलता है। और कई बार अंकों का गलत होना भी आपके जीवन में आपको नुकसान करता है। तो आज मैं बताऊंगी आपको कि एक ऐसा अंक जिसे कि आपने बाहर ही देख लिया होगा, उस अंक का अगर आप उपाय करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके विवाह के तुरंत योग बनेंगे। जो लोग आपको मना करके गए हैं, जैसे कमेंट बॉक्स में अक्सर बेटे बेटियों या माता पिता के लिए जानती हूँ, देखती रहती हूँ कि लोग बाग आकर चले जाते हैं, मना कर जाते हैं, कोई कारण नहीं होता, या उनके कोई कोई सदस्य घर के तो हाँ करते हैं और कोई बीच में मना कर रहा होता है, या खुद के घर का ही कोई ना कोई असहमत होता है, सहमत नहीं होता है। तो ऐसी जो अड़चनें आ रही होती हैं विवाह में, वो तुरंत दूर होंगी। आप इस उपाय को एक बार करके देखिए। देखिए, इस उपाय को आप किसी भी दिन कर सकते हैं, वैसे तो किसी भी दिन कर सकते हैं, लेकिन मैं सजेशन करूंगी आपको कि आप इसे या तो मंगलवार को करें या शनिवार को करें। करना आपको घर में ही है इस उपाय को, बाहर कहीं जाना नहीं है। जैसे मैंने कल ही एक कमेंट पढ़ा था, कहते घर में ही बताइए आप उपाय, आप बाहर पीपल के नीचे या कोई भी बताते हैं तो वो हम नहीं कर पाते हैं। बिल्कुल सही है, कुछ लोगों की वास्तव में मजबूरी होती है कि बाहर नहीं निकल के जा पाते हैं, बच्चे नहीं जा पाते हैं, कई बार लड़कियों की मुश्किल होती है, महिलाओं को मुश्किल होती है, दूरी होती है, इसलिए भी नहीं जा पाती हैं। तो ये घर में ही करने का उपाय है जो बहुत आसान सा है, आप इसे ज़रूर करें। माता पिता कर लें, बच्चे अगर खुद करेंगे फिर तो कहना ही क्या, उनको तो तुरंत उसी वक्त रिजल्ट मिलेंगे। आपको क्या करना है, इसे मंगलवार को करें तो सुबह के समय कर लें, शनिवार को करें तो शाम के समय कर लें इसको, या फिर दिन भर में कभी भी कर सकते हैं। मैं तो आपको नहीं कहूँगी कि कोई समय निश्चित है इसका, लेकिन फिर भी आप एक अच्छे समय में करेंगे तो उसके रिजल्ट आपको बहुत जल्द देखने को मिलेंगे। जैसे मंगलवार को सुबह का कह रही हूँ और शनिवार को शाम का कह रही हूँ। आप क्या करिएगा कि एक कागज़ लीजिएगा और एक स्केच पेन काला लीजिएगा, या फिर काजल होगा, अक्सर घर में महिलाओं के पास काजल होता है, बेटियों के पास होता है, महिलाओं के पास होता है, काजल लीजिएगा। माचिस की एक तीली से एक सफ़ेद कागज़ पर तीन बार आपको आठ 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 लिख लेना है। आपको तीन बार उस कागज़ पर आठ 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 लिख लेना है, यानी कि आठ सौ अट्ठासी लिख लेना है, आठ सौ अट्ठासी लिखना है। और लिखने के बाद उस कागज़ पर आपको, अगर आप सुबह में कर रहे हैं तो भी और शाम को कर रहे हैं तो भी, मंगलवार हो चाहे शनिवार हो, आपको मुंह करना है पश्चिम की तरफ। आपके पूजा घर में बैठ जाएं आप। अगर आप ये मानते हैं कि पूजा घर में बैठने के बाद हमारी जो पीठ है वो भगवान की तरफ हो जाती है, तो आप पश्चिम के कोने में ही जाकर बैठ जाएं, फिर पूजा घर में ना बैठें। तो पश्चिम के साइड में जाके पश्चिम की तरफ मुंह करके इस कागज़ पर लिखे हुए कागज़ को अपने सामने किसी जगह पर, पाटे पर या किसी प्लेट में रख लें। और रखने के बाद आपको पाँच मिनट तक या पाँच या सात मिनट तक आप घड़ी लेके पास में बैठ जाएं। पाँच या सात मिनट तक आपको ओम शम शनिश्चराय नमः, ओम शम शनिश्चराय नमः इस मंत्र का जाप करना है। अब वो कितनी भी बार हो जाएगा, घड़ी लेके बैठेंगे तो आप देख लेंगे कि पाँच मिनट में कितनी बार हो गया या सात मिनट में कितनी बार हो गया। बस इतना ही आपको जाप करना है। और इस जाप करने के बाद आप अपनी मनोकामना कहें, इस कागज़ को, पर्ची को सामने कहें अपनी मनोकामना कि मेरी मनोकामना तुरंत पूरी हो, शीघ्र विवाह की जो देरी हो रही है वो देरी दूर हो। अगर मंगलवार हो तो फिर आप हनुमान जी को याद करिएगा पश्चिम की तरफ मुँह करके। आप जानते हैं ना कि शनि भगवान जब देरी करते हैं या किसी काम में विघ्न बाधा डालते हैं तो फिर हनुमान जी का सहारा लिया जाता है कि हनुमान जी महाराज उस सारी शनि की दिक्कतों को दूर करते हैं जब आप हनुमान जी को उस वक्त में याद करते हैं। आप हनुमान जी को याद करते हुए आप इस जप को करें। और शनिवार हो तो भी आपको हनुमान जी को तो याद करना ही है, क्योंकि मैं आगे बता रही हूँ आपको कि हनुमान जी को ही आपने इस पर्ची को समर्पित करना है। बीच में आपको एक छोटा सा निवेदन करना चाहूँगी, वीडियो आप बहुत प्यार से देखते हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आपका एक शेयर किसी दूसरे का भला करता है और वो एक भला आपका दस गुना होकर आपके पास वापस लौटता है। तो अब आपको बताऊंगी कि अब इस पर्ची को जब आप जप कर लें, धूप दीप दिखा लें थोड़ा सा इसको। मैं ये तो नहीं कहूँगी कि दीपक ज़रूर जलाएं, लेकिन धूप ज़रूर दिखा लें, इसको धूप दिखा लें कागज़ को और फिर जप कर लें अपना। जप करने के बाद इस कागज़ को उठाएं। आपके घर में मूर्ति हो, चित्र हो हनुमान जी का, जो भी हो, उसके मूर्ति हो तो उनके पाँव के नीचे रख दें इस पर्ची को। और अगर चित चित्र हो, जैसे कि तस्वीर होती है, तो भी उसके नीचे इस कागज़ को, छोटी सी पर्ची को जिस पर तीन बार आठ आठ लिखा हुआ है, आठ सौ अट्ठासी लिखा हुआ है, इसको उनके जो तस्वीर हो उसके नीचे रख दें। हनुमान जी के पाँव के नीचे आपको इसको रखना है पर्ची को, और अपनी रोज़ाना मनोकामना पूर्ति के लिए प्रार्थना करनी है। इसके साथ ही एक काम और कहूँगी आपको कि आप एक आठ, एक अंक आठ का सिर्फ अपना जो आपका पैर है, दोनों चप्पलें हैं आपकी या बूट है, कुछ भी है, उसके नीचे स्केच पेन से लिख लीजिए। आठ इधर भी लिख लीजिए, आठ उधर भी लिख लीजिए। फिर आप जितना भी चलेंगे फिरेंगे वो घिसेगा, उतना ही वो आपको फ़ायदा देगा, काम करेगा। आपके सारे काम की जितनी भी देरी होगी, जो भी नुकसान हो रहा है, वो सब आपको फ़ायदा मिलेगा। और जो मैंने पर्ची पर लिखा हुआ उपाय बताया है, इसको आप अपने शीघ्र विवाह के लिए, आपको इसके रिजल्ट बहुत अच्छे दिखेंगे। तीन शनिवार करें या तीन मंगलवार करें, पाँच शनिवार करें या पाँच मंगलवार करें, या ग्यारह शनिवार करें या ग्यारह मंगलवार करें, इसको इस तरह से कर लीजिए। लेकिन तीन से कम ना करिएगा, या तो तीन शनिवार करिएगा, यानी कि एक शनिवार को किया, फिर शनिवार को किया, फिर शनिवार को किया, बीच में दिनों में नहीं करना। इसी तरह से मंगलवार। तो आप ज़रूर करें इस उपाय को, माता पिता या बच्चे शीघ्र विवाह के योग बनेंगे। तुरंत आपके विवाह की देरी उसी वक्त समाप्त हो जाएगी। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट बॉक्स में जय हनुमान जी, जय शनिदेव।